तो अगर आप भी एक फ्रेश YouTube channel create करना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना। कई लोग चैनल तो क्रिएट करते हैं पर चैनल क्रिएट करना ही सब कुछ नहीं होता। चैनल क्रिएट करने के बाद भी आपको चैनल पर दो तीन काम करने पड़ते हैं, तभी आपका चैनल सर्च में भी आता है और आपके चैनल पर व्यूज़ भी आते हैं। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखना और एक भी स्टेप मिस मत करना। तो आपको चैनल क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको एक जीमेल की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप YouTube channel के लिए एक फ्रेश Gmail account create करें। और Gmail account create करना बहुत आसान है। अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो को देख सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अब आपने एक Gmail account तो क्रिएट कर लिया, अब आपको एक प्रॉपर YouTube channel create करने की ज़रूरत है। तो YouTube channel create करने के लिए आपको उस Gmail को सिलेक्ट करना है जो आपने YouTube channel के लिए बनाया है। तो यहाँ पर मैं उसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसे सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर your channel का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे के साइड एक क्रिएट चैनल का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपका चैनल क्रिएट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर लोगो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको your channel वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपका चैनल यहाँ पर तैयार हो चुका है। अब आपको यहाँ पर पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना चैनल एकदम अच्छे से क्रिएट करना है प्रॉपरली। तो यहाँ पर आपको अपने चैनल का नाम डालना है। मैं आपको ऐसा सजेस्ट करूँगा कि आप जो भी नाम डालो अपने चैनल का वो यूट्यूब पर पहले से ही एग्जिस्ट नहीं हो, क्योंकि अगर आप किसी पॉपुलर यूट्यूबर का नाम अपने चैनल पर डालोगे तो आपका चैनल कभी सर्च में नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपको यूनिक नाम रख देना है। अब बारी आती है आपके यूट्यूब हैंडल की। हैंडल वो होता है जब आप किसी को कमेंट करते हो तो वहाँ पर आपके चैनल का नाम नहीं शो करता, वहाँ पर आपका यूट्यूब हैंडल शो करता है। तो यहाँ पर आपको हैंडल भी अपने यूट्यूब नाम से मिलता जुलता रख देना है। उसके बाद नीचे के साइड आता है आपके चैनल का यूआरएल, मतलब आप यहाँ से अपने चैनल का लिंक कॉपी करके किसी के साथ भी शेयर कर सकते हो, वो आपके चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। इसके बाद जो बारी आती है आपके चैनल की डिस्क्रिप्शन की, तो डिस्क्रिप्शन में आपको आप अपने चैनल पर जो भी कंटेंट अपलोड करने वाले हो उससे रिलेटेड थोड़ा फॉर इन्फॉर्मेशन डाल देना है। तो मेरा चैनल यूट्यूब टिप्स से रिलेटेड है, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा कि मेरे YouTube channel पर आपको YouTube channel से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स या फिर इंस्टाग्राम से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। कुछ इस प्रकार से आप यूट्यूब पर डिस्क्रिप्शन रख सकते हो। तो यहाँ पर मैंने सब कुछ अच्छे से भर दिया है। अब आपको आपका चैनल प्रोफेशनल लगे इसलिए आपको एक अपने चैनल के लिए एक अच्छे से बैनर बनाना है और एक YouTube channel के लिए आपके लोगो बनाना है।
आप अगर नहीं जानते कि कैसा बनाया जाता है तो आप सिंपल यूट्यूब पर सर्च कर कर भी सीख सकते हो। तो यहाँ पर मैं एक बैनर ऐड कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने बैनर को ऐड कर लिया है। अब आपको यहाँ पर लोगो को ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पर एक प्रॉपरली लोगो भी लगा दिया है। तो अब हमारा चैनल प्रॉपरली रेडी है। मैंने यहाँ पर लोगो भी अच्छे से लगा दिया है, उसके बाद बैनर लगा दिया है, चैनल का नाम भी रख दिया है, हैंडल भी सिलेक्ट कर लिया है, इसके बाद डिस्क्रिप्शन भी लिख दिया है। अब आपको सिंपल यहाँ से बैक करना है और बैक करने के बाद आपका चैनल यहाँ पर प्रॉपरली रेडी होकर तैयार है। तो इतना होने के बाद आपको लगता है कि आपका चैनल अच्छे से क्रिएट हो चुका है और अब आप वीडियो अपलोड करोगे तो आपका चैनल सर्च में भी आने लगेगा और आपके वीडियो पर व्यूज़ भी आने लगेंगे। पर चैनल क्रिएट करके आपके व्यूज़ और चैनल सर्च में नहीं आएगा। अब आपको कुछ सेटिंग और है जो आपको करनी पड़ेगी। इसके लिए आपको यहाँ से बैक आ जाना है और क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको यहाँ पर सिंपल यूट्यूब सर्च करना है। तो मैं यहाँ पर यूट्यूब सर्च कर लेता हूँ। इसके बाद आपको सबसे फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो यूट्यूब है वो आपके क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको लोगो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको उस अकाउंट को सिलेक्ट करना है जिस पर आपको ये काम करना है। तो मैंने उस अकाउंट को सिलेक्ट कर लिया है जिस पर हमारा YouTube channel है। तो इसके बाद आपको यहाँ पर चैनल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर योर चैनल पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक है कस्टमाइज चैनल का और दूसरा है मैनेज वीडियो का। आपको सिंपल कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके क्रोम ब्राउज़र में आपका यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर सिंपल कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे के साइड आपके सामने एक सेटिंग वाला ऑप्शन शो होगा, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेकेंड वाला जो ऑप्शन है वो है चैनल का, आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर होती है आपके चैनल की मेन सेटिंग। अब आपको यहाँ पर कंट्री सिलेक्ट करनी है कि आप किस कंट्री से वीडियो बना रहे हो, तभी यूट्यूब समझ पाएगा कि आपके वीडियो किस लोगों को दिखाने हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपल इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर कंट्री सिलेक्ट करने के बाद नीचे के साइड जो ऑप्शन है कीवर्ड वाला, आपको उस पर ज़्यादा फोकस करना है। इस पर आपको अच्छे से कीवर्ड मतलब टैग लगाने हैं आपके चैनल से रिलेटेड। जैसे मेरा YouTube channel है technical Aadi, तो मैं यहाँ पर आदि टेक्निकल या फिर आदि टेक्निकल या फिर technical Aadi कुछ इस प्रकार से उल्टे पुल्टे टैग लगा दूंगा, जिससे मेरा YouTube channel सर्च में आएगा। अगर आप अपना YouTube channel को सर्च में लाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको टैग लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर मैंने मेरे YouTube channel से रिलेटेड टैग लगा दिए हैं। मैंने आपको दिखाने के लिए सिंपल दो ही टैग लगा दिए हैं, पर आप यहाँ पर ज़्यादा भी लगा सकते हो।
उसके बाद आपको आप अपने YouTube channel पर जो भी अपलोड करने वाले हो उससे रिलेटेड भी यहाँ पर टैग लगा देने हैं। तो मैं मेरे चैनल पर यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स दूंगा या फिर इंस्टाग्राम से रिलेटेड टिप्स देने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने YouTube tips and Instagram tips लगा दिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो कुछ यही सेटिंग थी जो आपको अपने चैनल पर अप्लाई करनी थी। अगर आप ये सेटिंग अपने चैनल पर अप्लाई करते हो तो आपका चैनल सर्च में भी आएगा और आपके चैनल पर व्यूज़ भी आएंगे। तो गाइज वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आप इस ट्रिक को अप्लाई भी करते हो और आपके चैनल पर फिर भी व्यूज़ नहीं आते तो आप इस वीडियो को देख सकते हो। इस वीडियो में मैंने अच्छे से बताया है कि न्यू चैनल पर स्टार्टिंग में व्यूज़ कैसे लाए जा सकते हैं। तो गाइज मिलते हैं उस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।